अंडा ना लोगों के ब्रेकफास्ट का ज़रूरी हिस्सा बन गया है। ये ना केवल खाने में स्वादिष्ट होता है, बल्कि शरीर में ताकत के लिए भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है, राइट? हाँ दोस्तों, प्रोटीन का बेहतरीन सोर्स होने के नाते ना कई लोग वज़न बढ़ाने तो कई लोग मजल बिल्ड करने के लिए इसे अपनी डाइट में शामिल करते हैं। अंडे खाने के फ़ायदों में ना वज़न कंट्रोल करना, आंखों के स्वास्थ्य को बेहतर बनाना, तो वहीं प्रोटीन और ओमेगा थ्री फैटी एसिड जैसे कई तरह के इसमें पोषक तत्व भी होते हैं। लेकिन दोस्तों, आपने सोचा है कि अगर आप एक महीने तक इसका सेवन करना बंद कर देंगे तो क्या होगा? आपको अपने शरीर में कई तरह के चेंजेस महसूस होंगे। वो कौन से चेंजेस हैं, चलिए इसके बारे में देखते हैं। सबसे पहला दोस्तों, आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होता है। जी हाँ, अंडे की जर्दी में उच्च कोलेस्ट्रॉल की मात्रा होती है। इसका मतलब यह है कि अंडे नहीं खाने से आपको कोलेस्ट्रॉल का खतरा कम हो जाएगा। अगर आप हर हफ्ते एक से कम अंडे खाते हैं तो आप सुरक्षित हो सकते हैं। तो वहीं मुहासे ना दोस्तों प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के बढ़ने से होते हैं, जो कि अंडे में ज़्यादा पाया जाता है। वैसे तो शरीर इन हार्मोन्स का उत्पादन स्वयं करता है, लेकिन अंडे खाने से आप अपने शरीर में आंतरिक हार्मोन्स को जोड़ रहे हैं। इसीलिए अगर आपको अचानक से त्वचा पर कुछ दाग धब्बे दिखाई दे रहे हैं, मुहासे हो गए हैं, ब्रेकआउट्स हो गए हैं, तो दोस्तों इसका मतलब है कि आप बहुत ज़्यादा अंडे खा रहे हैं। जब आप इसे खाना बंद कर देंगे तो आपका चेहरा एकदम दाग मुक्त रहेगा। और अंडे ना कुछ लोगों के लिए एक बढ़िया नाश्ता भोजन हो सकता है, लेकिन कई लोगों को अंडे खाने के बाद पेट फुला हुआ या फिर गैस महसूस होती है। ये ना केवल आपको फुला हुआ बनाता है, बल्कि आप कुछ पेट दर्द, सिर में दर्द और तनाव का भी अनुभव करते हैं, ठीक है। और हाँ, अंडे में ना भरपूर प्रोटीन होने की वजह से इसे खाने के बाद में भूख नहीं लगती है, इसीलिए वेट भी मेंटेन रहता है। ऐसे में अगर आप इससे परहेज़ कर रहे हैं तो आपको बार-बार भूख लग सकती है, इससे स्नैकिंग और ज़्यादा खाने की संभावना बढ़ जाती है। और हाँ, अंडे का सफ़ेद हिस्सा ना फैट फ्री और लो कैलोरीज वाला होता है, लेकिन वास्तव में सफ़ेद हिस्से के कई सारे नुकसान भी हैं। अंडे के सफ़ेद हिस्से के सेवन से ना कुछ लोगों को एलर्जी होती है। ऐसे में शरीर पर चकत्ते बन जाते हैं, त्वचा में सूजन और लाल होना और ऐंठन के साथ दस्त, खुजली आदि परेशानियां आपको होती हैं। जिन लोगों को पहले से एलर्जी की समस्या है उन्हें अंडे का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसे में दोस्तों अगर आप अंडा खाना बंद कर देंगे तो आपको कभी भी एलर्जी नहीं होगी, ठीक है। और हाँ, अंडे के सफ़ेद भाग में ना प्रोटीन की बहुत ज़्यादा मात्रा होती है, इसीलिए किडनी की समस्या से ग्रसित लोगों के लिए हानिकारक होता है। दरअसल ना किडनी की समस्या से जूझ रहे लोगों में जीएफआर मतलब एक तरल पदार्थ होता है जो किडनी को फिल्टर करता है, इसकी मात्रा ना कम हो जाती है। अंडे का सफ़ेद हिस्सा जीएफआर को और भी कम कर देता है, इससे आपके किडनी को फिल्टर करने में समस्या होती है। ऐसे में किडनी पेशेंट्स के लिए समस्या बढ़ सकती है।
इसीलिए बेहतर है कि आप अंडा खाना छोड़ दें अगर आप किडनी पेशेंट हैं तो। तो दोस्तों, अब आपने जाना है, अगर आप एक महीने तक अंडे खाना बंद कर देंगे तो आपके शरीर में क्या बदलाव होंगे। अगर आपको भी ये सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स है तो आप भी अंडा खाना छोड़ दें, क्योंकि आपके सेहत के लिए सही नहीं है।